नमस्ते दोस्तों, मैं pratibha pardeshi अपने YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं बनाने जा रही हूँ काजू मसाला। इसके लिए हमें चाहिए मलाई वाला दूध, खड़ा मसाला, काजू, प्याज, टमाटर, लहसुन, हरी मिर्च और अदरक। प्याज, टमाटर, हरी मिर्च, लहसुन और अदरक का मिक्सी में पेस्ट बना कर लिया है। पहले तो मैंने घी में काजू को थोड़ा सा भून कर लिया है, ज़्यादा नहीं भूनना है, उससे हमारे काजू कड़वे हो सकते हैं। पैन में और एक चम्मच घी डालकर मैंने जीरा डाला है, खड़ा मसाला डाला। आप यहाँ घी की जगह तेल या बटर भी इस्तेमाल कर सकते हो। इन्हें दो मिनट अच्छे से भूनने के बाद दो मीडियम साइज़ के प्याज की हमने जो प्यूरी बनाकर रखी है वो इसमें डालूँगी और उसे धीमी आंच पर पकाऊँगी ताकि उसका कच्चापन पूरा निकल जाए। अब मैं दो हरी मिर्च, आठ से दस लहसुन की कलियाँ और अदरक का पीसा हुआ पेस्ट इसमें डालूँगी और इसे भी अच्छे से धीमी आंच पर भूनूंगी। खड़े मसाले में मैंने दो तेज पत्ते, दो बड़ी इलायची, तीन काली मिर्च और तीन लौंग ली थी। आप अपने हिसाब से पसंद के अनुसार और दूसरे मसाले भी ले सकते हो। दो मीडियम साइज़ के टमाटर की जो मैंने प्यूरी बनाकर रखी थी वो मैं अब इसमें ऐड करूँगी और अच्छे से मिक्स करके ढक कर रख दूँगी ताकि वो अच्छे से गल जाए। दो से तीन मिनट के बाद मैंने इसमें डाला है एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, पाव चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच नमक और आधा चम्मच गरम मसाला। आप अपने स्वाद के अनुसार इसमें नमक डाल दो। अब इसे मैं अच्छे से मिक्स करके फिर इसमें डालूंगी एक कटोरी मलाई वाला दूध और फिर हम इसे अच्छे से मिक्स करके दो से तीन मिनट और ढक कर रख देंगे। बघार में मैंने दो दालचीनी के टुकड़े भी डाले थे। दालचीनी से हमारे पचन तंत्र के सभी विकार ठीक होने में मदद मिलती है। दो से तीन मिनट के बाद सारे इंग्रेडिएंट्स का कच्चापन दूर होने के बाद मैं उसमें डालूंगी एक कटोरी पानी। आप अपने इच्छा के अनुसार उसमें पानी डाल सकते हो। याद रखिए दोस्तों कि काजू करी का मसाला जो है ठंडा होने के बाद गाढ़ा हो जाता है, तो आप उसके अकॉर्डिंग ही पानी डालिए। उबाल आने के बाद हम इसमें अब ऐड करेंगे फ्राई किए हुए काजू और ढककर उसे ग्रेवी का सारा मसाला एब्जॉर्ब करने देंगे। दो से तीन मिनट के बाद तैयार है हमारा काजू मसाला। अब हम इसे हरी धनिया से गार्निश करेंगे। मुझे और थोड़ी सी गाढ़ी चाहिए थी, इसलिए मैं इसे अब और दो मिनट गैस पे पकाऊंगी। काजू मसाला डिश कैसी लगी ये आप मुझे कमेंट बॉक्स पर जाकर ज़रूर बताएं। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब, शेयर, लाइक ज़रूर करें और बेल आइकॉन को क्लिक करें।